श्रीराम की नगरी आयोधिया में प्रभास और सैफ की मच अवेटेट फिल्म आदिपुरुष का ग्रांड टीजर लॉंच हुआ लेकिन जैसे ही फिल्म का टीजर सोशल मीडिया पर पहुचा हंगामा खड़ा हो गया सैफ के रावण लोग पर सवाल उटे लगे लोग रावण बने सैफ का कंपैरिजन अलाउत देन खिलजी से कर रहे हैं आरोग तो ये भी लग रहा है कि आदिपुरुष में भगवान शिव के परमभक्त रावण का इसलामी करण किया गया क्या है पूरी सचाई देखे हैं हमारी इस खास रुपोर्ट में सोशल मीडिया पर फिल्म आदिपुरुष के रावण का ये लूग ट्रेंड कर रहा सेफ पर फिर हिंदू की भावनाओं को ठेश पहुंचाने का अल्जाम लग रहा है रावण नहीं बल्कि वो मीर जाफर है वो अलावदिन खिजली है मीर बाकी है और अंजेब की तरह बना दिया तुमने यानि कि रावण का आपने इसलामी करण कर दिया सवाल बिना मूच वाले हनुमान पर भी उठ रहे हैं क्यों आप इस तरह का कर रहे हो भाई बहुसंख्यकों की भावनाओं को आहुत न करो अधी पुरुष को लेकर ये बवाल क्यों मचा है हम आपको इस की एक डिटेल बताएंगे लेकिन पहले बाउबली फेम प्रभास की मच अवेटिट फिल्म आधी पुरुष के इस टीजर को गौर से देखी लिए ये फिल्म वालमिकी रमाइन पर बेस्ट है फिल्म में प्रभास शुरी राम के रूल में हैं कृती सेनन माता सीता का करदार निवा रही हैं सेफ अली खान लंकेश के रूल में है सनी सिंग लक्षमन के किरदार में है जबकि देवदत नागे अनुमान के रूल में आदी पुरुष अगले साल बारा जनवरी को रिलीस होती लेकिन टीजर लाव नौमी के मौके पर जारी कर दिया गया है टीजर लाउंच करने फिल्म के लीड एक्टर प्रभास कृटी सेनन और मेकर्श श्रीडाम की नगरी आयोध्या पहुंचे गया आयोध्या में सर्यूनली की किनारे बहद ग्रेंट तरीके से आदी पुरुष का टीजर लाउंच किया गया टीजर लाउंच होते ही सोशल मीडिया पर हंगामा हो गया सिर्फ वाइरल ही नहीं आदी पुरुष पर लोगों का घुस्ता खुट पड़ा और इसकी वज़े हैं सेफ अली खान आदी पुरुष के टीजर में सेफ अली खान का लुट एकदम अलग नज़र आया है के बाल छोते हैं आँखों में सुर्मा चेरे बर्दारी और बॉड़ी पर ब्लैक आउट्फिट है टीजर में सेफ काफी खुखार नज़र आ रहे हैं बुश्पक विमान के बजाए सेफ को चमगादर जैसे दिखने वाले जीव पर उड़ते दिखाया गया लोग सेफ के रावण लुक का कंपरिजन खिलजी से कर रहे हैं लिख रहे हैं कि फिल्म में भगवान शिख के परमभक्त रावण को इस्लामिक आकरमनकारी जैसा दिखाया गया सेफ के लुक को हिंदों की भावनाओं के खिलाव बताया जा रहा है और कहा जा रहा है कि ये बिलकुल भी बरदाश्ट नहीं किया जाएगा यूजर्स को आदि पुरुष के बिना मूच वाले हनुमान से भी इतराज है एक यूजर ने फिल्म में हनुमान का स्क्रीन चौट शियर किया है रमायन में हनुमान और आदी पुरुष में मुसल्मान कोई भी हिंदू बिनामूच के दाड़ी नहीं रखता है सवाल फिल्म के वी एक्स पर भी उठ रहे हैं फैंस कह रहे हैं कि आदी पुरुष का वी एफ एक्स किसी वीडियो गेम से लिया गया है सोशल मीडिया यूजर्स रमायन के अनिमेशन की तस्वीर शेयर करके लिख रहे हैं कि वो आदी पुरुष से कहीं ज्यादा बहतर है अखिल भारत हिंदू महासबा के राश्टिय अध्यक्ष स्वामी चक्रबणी महराज में तो यहाँ तक कह दिया है कि फिल्म में से रावन कम, खिलजी चंगेसान और औरंगजेब ज्यादा लग रहे हैं जो रावन का करेक्टर है रावन अपने आप में भगवान सीव का परम भक्त था और उसमें जो रिसीब इसे स्वरवा के पुत्र थे तो आप ज़रा सोची कि जो भगवान सीव का नन्य भक्त जिसमें सीव तांड़ों तक की रचना की और भक्ती की परकाश्टा देखिए कि वो अपनी सर को काट के भगवान सीव के चरणों में अर्पित कर देते थे ऐसे भगवान सीव का जो पोस्टर जारी हुआ उसमें जो आप देखो तस्वीर है उसमें सुर्मा लगा करके ऐसे लग रहा है कि वो रावणड नहीं बल Glen की चंगेज खा था है रावणड नहीं बल्कि वो मीर जाफर है जो रावणड अज़िब इस्तिति वहा पर जिसे लग रहा है कि जो है ओ अलाओ दिन क्खिजली है मीर बाकी है और अंजेभ की तरह बना दिया तुमने यानि की रावणड का आप आपने इसलामी करण कर दिया रावण का मतलब आप इसलामी कातंकी के रूप में दिखा रहे हो तो ये ठीक बात नहीं है अब सवाल ये है कि आखर बार-बार हिंदूों की भावनाओं को टारगिट क्यों किया जाता है बार बार हिंदूओं के देवी देवताओं को निशाना क्यों बनाया जाता है? क्या फिल्म इंडर्स्ट्री के लिए हिंदू स्टॉफ टार्गिट है? वैसे आदी पुरुष दूसरी बार कांटोवर्सी में फसी है इसे पहले दिसंबर 2020 में जब फिल्म की शूटिंग शुरू हुई तो सेफ के एक बयान ने संसरी मचा दी थी एक इंटिव्यू में सेफ ने बातों बातों में यहां तक कह दिया था कि फिल्म में रावन का शुरू राम के साथ युद्ध करना और सीता हरन करना ऐसा दिखाया जाएगा जो से जस्तिफाई करेगा इसमें दिखाया जाएगा कि सीता का अपहरन और राम के साथ युद्ध जायस था क्योंकि लक्षमन ने रावन की बहन सूपनखा की नाक काती थी सैफ के इस बयान को लेकर काफी बवाल मचा था लोगों ने इसे हिंदू धर्म का अपमान बताया हिंदू संगटनों ने फिल्म को बाइकाट करने की वार्डिंग दे दी जिसके बाद सैफ को माफी मांगनी पड़ी मुझे खबर मिली है कि इंटर्व्यू में मेरे दिये गए बयान के कारण लोगों की भावनाओं को ठेस पहुची है मेरा ये इरादा कभी नहीं था मैं सभी से इमानदारी से माफी मांगता हूँ और अपने दिये बयान को वापस लेता हूँ मेरे लिए भगवान राम हमेशा सिधार्मिक्ता और वीर्ता के प्रतीक रहे लेकिन एक बार फिर आदिपुरुष विवादों में है इस बार फिल्म को लेकर सियास्त की हाई है मत्यपदेश के ग्रे मंत्री नरोत तमिश्रा ने साफ कह दिया है कि अगर मेकर्स ने फिल्म में बदलाब नहीं किये तो फिर वो एक्शन के लिए तयार रहे हमारे देवताओं के लिए किसी भी धर्म के देवताओं के ऐसी प्रुस्तिती नहीं करना चाहिए खासकर हमारे धर्म में तो परिधान होते हैं अंग बस्त होते हैं हर एक के बिल्कुल तय है सादू क्या पहनेंगे संत क्या पहनेंगे महात्मा क्या पहनेंगे भगवान क्या पहनेंगे किस पर मुकुट होगा किस पर केश होंगे अब अनमान जी के जो बश्तर बता दी हैं उसमें हमारे या तो अनमान जी का अनमान चालीसा में वड़न है कानन कुंडल कुंचत केसा हाथ बज्ज और दुजा विराजे काने मूद तो क्यों आप इस तरह का कर रहे हो अब भाउसंख्यकों की भावनाओं को आहुत न करो वसलिए मैं उनको पत्र लिख रहा हूं अम्रावजी को और उनकी उसके बाद समझ में नहीं आएगी इस तरह के दरस नहीं अटाएंगे तो आगे की कारवई बेविचार करें या लगता आपको हिंदू धर्म के देवी देवताओं के खिलाफ फिल्म में बनती हैं वैब सीरीज बनती हैं आपने कई बार आप बैसे दो किसी पे भी देवताओं को आपती जनक किसी भी धर्म के को नहीं बताना चाहिए पर इनने सौफ्ट टारगेट हिंदू को इमाल जमर्टो पे उठाइए थी सनेलियोनी के मदवन में रादिका पे उठाइए थी सबसांची के मंगल सूतरवाले विसे पे उठाइए उन सबने बापिस लिया और इनसे भी आगर है कि बापिस लें बीजेपी आदी पुरुष के विरोध में हला बोल रही है बीजेपी प्रवक्ता माल्विका ने फिल्म के विरोध में सुशल मीडिया पर लंबी चौड़ी पोस्ट की और लिखा वालमिकी के रावन महाशिव के भग थे लंका अधिपती 64 कलाओं में माहर थे उन्होंने नौग रहों को अपने सिंगासन में जड़वाया था थाइलंड के लोग कितनी खुबसूरती से रामायन के लिए नाचते हैं फिर इस काटून को बनाने की क्या जरूरत थी ये सही में तैमूर का पिता है बॉलिवुड के लोग कितने बेवकूफ हैं थोड़ी सी रिसर्च भी नहीं कर सकते वैसे इन दिनों सेफ की ज्यादा तर फिल्म और वेब सिरीज कांट्रोवर्सी में ज़रूर फस्ती है अब ये इतिफाख है या पबलिसिटी स्टंड ये तो सेफ और फिल्म के मेकर्स ही बता सकते हैं विलाव आदि पुरुष को लेकर हंगामा हाई है बात बाइकॉड तक पहुँच चुकी है आप देखना ये है कि क्या इस फिल्म का अंजाम भी वॉलिवूट की दूसरी फिल्मों जैसा होता है